मित्रों भारते एतिहास अनेक सूरवीरों बहादुरों की कहानियों से भरा पड़ा है लेकिन इन में से कुछ ऐसे सूरवीर थे जिनको तो जन्मजाद विरासत में बहुत ही बड़ी बड़ी जागीरे राज मिला कुछ ऐसे वीर थे जिन्होंने अपनी पहचान स्वयम आज इसी प्रकार के संगर्सवीर कर्मवीर और महान योधा बुंदेल किसरी च्छत साल के बारे हमें आपको बतलाने चल रहे हैं महराज च्छत साल बुंदेल किसरी के रूप में जाने जाते हैं और जिनके बारे में एक कहवत थी च्छता तेरे राज की धरती धक धक होए और जित जित घोडा मुख करे उत उत फत्ते हुए। जहां इनका घोडा जाता था उस रास्ते में इनको सफलता ही सफलता मिलती चली गई। एक ऐसे संघर सवीर की कहानी जिलोंने मुगलों के समय मुगलों के दात खटे करके मालवा और उसके आसपास मध्य परांद का जो प चंपतराय इनकी मा का नाम था लालकोर और ये महेवा जागीर के जागीरदार चंपतराय के पुत्र थे। चंपतराय बहुती बहादुर और बहुती बलिस्ट योधाओं में थे और और और्छा के राजघराने से आते थे और ये राजपूत बंस की गहड़वार साखा के प्रधान थे तो बीर सिंग बोंदेला के जो जहांगीर के परम्मित्र थे उनकी सेना में इसे ना पत थे चंपत राय ने बाद में लेकिन मुगलों के साथ कई लडाईयां रड़ी हैं महराज 6 साल का जन्म एक ऐसे ही बाताबन में हुआ जहां उनको इद्धों की खनक के बीच में अपना जीवन बिताना पड़ा तलवारों की खनक, रर्भेरी की आवाज और इसमें 6 साल का बच्पन पला पड़ा 6 साल का जब जन्म हुआ उसके बार चंपत राय की परिशानिया बढ़ती जा रही थी क्योंकि मुगलों से इनको निरंतर संघर्ष करना पड़ता था ऐसी स्थित में चंपत राय ने अपने पुत्र साल को अपने साले साहव सिंग धुन्देला के पास जो ललिदपुर में देलवारा के पास रहते थे वहां पढ़ने और इुद्ध की सिच्छा के लिए भेर दिया मरानी लालकुवर स्वेम चंपत राय के साथ दस्तल में जाती थी और इसी प्रकार एक युद्ध में जहां चंपत राय जब मुगलों से घिर गए और उनको लगा कि मुगल से उनको और उनकी रानी लालकुवर दोनों को गरिफतार कर लेंगे तो चंपत राय ने स्वेम अ के साथ प्रतसोध की भावना पैदा हुई छतसाल ने अपनी सिच्छा दिच्छा जो सरी सिच्छा अपने मामा के हां से प्राप्त की उसके बाद इनके बड़े भाई अंगद ने जैपूर के आमेर रियासत के राजा जैसिंग के यहां नौकरी कर ली चत साल ने भी उनके हां कुछ दिनों के लिए राजपूत सेना में सेनिक के रूप में अपना योगदान दिया और यही नहीं इन दोनों भाईयों ने जब जैसिंग को औरंग जेव ने दच्छिन अभ्यान के लिए भी जा तो उस सेना में इन दोनों ने बड़ी बहादुरी का परजे दिया और जब पुरंदर की संधी हुई 1665 में जैसिंग के नेतुत में मराटों की पराजे हो गई और सिवाजी को संधी करनी पड़ी तो उस युद्ध में इन दोनों भाईयों की बड़ी भारी भूमका थी करके और और चा के आज़ पास जो महवाकि इनकी जागीर थी उस छेत्र में अपना स्वेम का राज स्थापित करने का परण लिया और मुगलों से प्रत्सोध लेने की ठान ले अब 166 को मुगलों से प्रत्सोध लेना ही एक उद्देश बन गया और इसलिए उन्होंने सिवाजी से भेट करनी जाए प शिवाजी से भेट करना भी इतना असान नहीं था लेकिन शाहस के धनी छथशाल ने किसी प्रकार सिवाजी से संबंद स्थापित करने और उनसे भेट का मौका तलासी लिया 1668 हिस्वी में दोनों बीरों की एक एतिहासिक भेट हुई सिवाजी और च्छत साल दोनों मिले सिवाजी को समर्थ गुरू रामदास का आसिरबाद भी मिला और भवाणी नामक तलवार सिवाजी ने च्छत साल को भेट की और इन्हें कहा कि वो एक हिंदू राजिकी अस्थापना बुंदेल खंड में करे बुंदेला सरदार च्छत साल महाराश्च से बुंदेल खंड आये और इनके पास ज़्यादा संसादन नहीं थे इन्होंने अपने सीमित संसादनों में कहते हैं कि मा के जेवर को इन्होंने बेच करके केवल 30 गुरसवार और लगभग 365 पैदा सेनकों की चोटी से टुकडी तैयार के और इसके बाद इन्होंने अपने आसपास के इलाकों पर जो मूलों के छेत थे उस पर आक्मर करना चा माल प्राप्त होता था उसको अपने सेनकों में बाठना चालू कर दिया सबसे पहला आक्मर इन्होंने अपने पिता की हत्यारों जो धंधेर लोग थे उनके ऊपर आक्मर किया और उस लूट पार्ट में जो भी धंदासी मिली सब सेनकों में बाठ दिया धेर धेर इनका प् प्रित्या करने के बाद अब इनका अगला उद्देश था कि किसी प्रकार ग्वालियर के किले पर अधिकार किया जाए और ग्वालियर का किला उस समय सुभेदार मनोवर खां के अधिकार में था चट्रसाल ने ग्वालियर के किले पर आक्रमण किया और उस आक्रमण में मनोवर खां पराजित भी हुआ और इनको डेड़ करोण से अधिक की धनराश प्रप्त हुए अब इनके पास काफी धन्दवलत भी आ गई सेना बड़ी हो गई धे धे जो आसपास के राजपूर सरदार थे वो इनके जंडे तले आने लगे लेकिन और अरंजेब का माथा टनका और अरंजेब में देखा कि मुंदेल खंड में एक नई सक्तित उत्पन हो रही है और अरंजेब ने चत्र साल को नियंतित करने के लिए एक बहुत बहादुर जो मुगल सेना पत्था जिसका नाम था रहुला खां या जिसको रणदूला कहा जाता था तीस हजार की बड़ी सेना ले करके भेजा चत्र साल ने पूरी भादुरी के साथ सेन को को एकठा किया और बार बार के आक्रमनों में रहुला खां को पराजित किया यही नहीं जो और छोटे-छोटे मुगल सेना पत्थे वो सब पराजित हुए एक दोस में मारे गए सेस दिल्ली क्योर भाग गए अब चत्र साल की पूरी धोस आसपास के इलाकों में बैठ गई बुद्देल खन का बहुत बड़ा इलाका जहां सी हमीरपूर, महोबा, पन्ना, सागर, भिन, मुरैना, घ्वालियर यह सारा छित चत्र साल के जंडे के नीचे आ गया कहते हैं कि इत यमुना उत नर्मदा, इत चंबल उत टोंस, छत्र साल से लड़न की रही न का हूँ होस किसी भी मुगल सरदार हो, चाहे राच्पूर सरदार हो, किसी की हिम्मत नहीं थी कि जो छत्र साल को रोख सके चत्र साल का जो पर्चम था बढ़ता जा रहा था, पूरे परवान पर था इनका ओज और जोस, और इसी समय इनकी भेंट एक आध्यात्मिक हिंदू धर्म गुरू जो प्रणामी संप्रदाई के थे, संत प्राणनाथ से हुई समर्थ कुरू रामदास का आशिरवाद उनको मिली गया था, बुंदेल खंड में चतरपुर के जंगलों में तवस्या कर रहे स्वामी प्राणनाथ ने इनको आशिरवाद दिया और उन्होंने अपना सिस्ष बना लिया छतर साल ने उनसे विने की, तो उन्होंने अपने जीवन परियन्त बुंदेल खंड में ही रहना सोयकार किया और कहते हैं कि उन्होंने आशिरवाद दिया कि तुम्हारे राज में ही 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 पैदा हुँ और उसका प्रड़ाम है कि पन्ना की हीरे की खान इनके राज में उत्वन हुई च्छत साल ने उन्ही के देख रेख में अपना राजा विशेक कराया और स्वामी प्राणदाथ ने इनको महराजा के उपाते 1683 में इनकी प्राणदाथ स्वामी से भेड और 1686 में च्छत साल का सिंगाशना रोहन हुआ एक ऐसा सरदार जो की मात्र जागीरदार से लेकर के अब महराजा बन चुका था उसके अधिकार में एक बहुत बड़ा इलाका आ चुका था बड़ी सेना एकठी थी च्छत साल ने दुस्मनों के दात खटे कर दिये लेकिन अभी संगर्ष का दोर बाकी था और अंजेव तो लड़ते लड़ते थक गया लेकिन च्छत साल के उपर नियंतित नहीं कर सका और अंजेव के बाद जब 1729 सिस्वी में मुहम्मद साजव सासक बना तो उसने इलाहबाद के सुवेदार बंगस खां को एक बड़ी सेना ले करके च्छत साल को नियंतित करने के लिए भेजा जो आसपास के दतियाद के राजपूर सरदार थे उस समय च्छत साल की सहायता के लिए नहीं आये सुवेदम इनका जो बेटा था इनके पांच बेटे थे उन बेटों में से हिर्देनात जो था वो भी थोड़ा उदासीन सा था लेकिन इन्होंने उस समय एक सहायता पत्र लिखा पेशवा मराठा पेशवा बाजी राओ प्रथम को इन्होंने लिखा जो गति भई गजेंद्र की सो गति पहुंची आए बाजी जात बुंदेल की बाजी राखो बाजी राओ इन्होंने एक नम्र निवेदन किया कि अब संकट की घड़ी है बुंदेला सरदार शत्र साल पर आप ही हमारी जत बचा सकते हैं और कहते हैं कि बाजी राओ प्रथम एक बड़ी सेना ले करके इनकी सहायता के लिए है बंगस खा बिना लड़े ही उसने अपनी पराजे सोकार कर ली और बाजी राओ प्रथम की सेना को देख करके ही भाग गया चतर साल ने बाजी राओ को अपना पुत्र खोशिप किया और यहीं नहीं महोबा के आसपास का लगवग एक बटा तीन अपना सामराज बाजी राओ प्रथम को इन्होंने दिया और चतर साल की दूसरी पत्नी थी रुहानी बेगम उनकी बेटी थी मस्तानी मस्तानी का विवावी वाजिराव पर्थम के साथ इन्होंने करवाया और छट्र साल ने अपने जीवन में ही अपना पूरा सामराज अपने दो बेटे हिदेशा और दूसरे जगस सिंग के बीच में विवाजित कर दिया 44 वर्ष का सासनकाल 52 इनके नामदर्द है और अधिकान सिद्धों में इनको सफलता मिली 82 वर्ष का एक लंबा भरपूर जीवन जी करके बुंदेल खंड में अपनी ये सोगाथा को अस्थापित करके ये जुरान केशरी बुंदेला सरदार था 1731 सिस्वी में उस परम जोती में समा गया आज भी इनकी जो समादी है ओ धुबेला जो मध्ध प्रदेश में छतरपुर के पास इस्थित है वहाँ पर चिर निद्रा में इस महान वीर की आत्मा चिर निद्रा में सो रही है तो चतर साल एक ऐसे सासक जो महान सामराज निर्माता साथ साहित के अनुरागी है चतर साल के दरवार में महा कभी भूशर लाल कभी जिनका नाम था गोरे लाल लाल कभी के नाम से लिखते थे चतर साल दसक के लिखने वाले महा कभूशर ने कहा था और राव राजा को ध्यान हूँ न लाई हूँ सिवा को सराहू या सराहू चतर सार को या तो मैं सिवा जी की प्रसंसा में गीत लिखूँगा या चतर साल की प्रसंसा में लिखूँगा तो च्छत्र साल दसक नाम की पुस्तक महा कभी हुषण ने लिखी लाल कभी ने च्छत्र साल प्रकास नामक ग्रंद लेगा तो विद्वानों कभीयों का संदच्छक हिंदू धर्म के संस्थापक हिंदू कुलगौरो और हिंदुआ सूर जो सिवा जी के बाद भारत का आखर नरकेशरी जिसने की भारत में हिंदू सामराज की अस्थापना करके भगवा धुज को पूरे बुंदेल खन में फैराने का प्रयास किया उस नरकेशरी को नमन और उन्होंने दिखला दिया कि ये जबीन ये धर्ती बीर भोग्या वसुंधरा है मित्रों आपको वीडियो कै कैसा लगा अपनी प्रत्किया भी देंगे विविन जो सोचल मेडिया प्लेटफार्म हैं उनसे आप हमसे जूड़ सकते हैं मिलते हैं अगले वीडियो के साथ धन्यवाद्ट